Hello everyone, this is Ranjan kumar kalindi. तो रीजनिंग के क्लासेस को कंटिन्यू करते हुए आज हम लोग डिस्कस करेंगे इस टॉपिक पे और देखेंगे कि इस टॉपिक से किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस तरह से हम इसे आसानी से कम से कम समय पे बना पाएँ। फॉर पीडीएफ एंड अपडेट्स आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। और, और या तो आप हार्डवर्क लिमिटेड ये Telegram channel पे सर्च करना, ये आपको मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इसे ज्वाइन कर लेना। इस पे आपको PDF, notes and previous year के क्वेश्चन सारे कुछ अवेलेबल करा दिए जाते हैं।
तो पहला सवाल क्या है? पहला सवाल है a series is given with one term missing. देखो क्या है कि ये टर्म है, ये दिया हुआ एक सीरीज दिया हुआ है, यहाँ पे इस क्वेश्चन मार्क के जगह पे कौन सा नंबर आएगा ये हमें पता करना है, ये मिसिंग टर्म क्या है ये हमें पता करना है। तो इस तरह के सवाल को कैसे सॉल्व करते हैं? सबसे पहले क्या करो कि ये जो सीरीज दिया हुआ है उसे लिख लो। क्या है? 16, 26, 38 और 52 और ये हमें पता करना है, ठीक है, 86। तो क्या करते हैं इसकी, जब भी इस तरह के सीरीज आए, नंबर का जो सीरीज रहे, तो नंबर के सीरीज में सबसे पहला स्टार्टिंग जो है वो क्या है, सबसे पहला मेथड आपको लगाना है कि इन दोनों बीच का हमें गैप पता करना। अगर ये सीक्वेंस देखने में आपको कुछ लॉजिक दिख रहा है, डायरेक्ट अगर आपको कुछ लॉजिक दिख रहा है तो उस लॉजिक को अप्लाई करके आप लगा सकते हो। अगर नहीं पता चल रहा लॉजिक तो इसके बीच का गैप निकालो। तो इसके बीच का गैप अगर निकाले तो क्या हो जा रहा है, टेन हो जा रहा है। इसके बीच का गैप निकाले तो यहाँ पर भी देखो इसका बीच गैप क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। यहाँ इन दोनों के बीच का गैप निकाल दो, इसका क्या हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। तो अब यहाँ की यहाँ का गैप आ गया हम लोग, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, अब इस लाइन से हम लोग क्या कर सकते हैं, सीरीज का लॉजिक समझ सकते हैं कि यहाँ पर दस है, यहाँ पर बारह है, यहाँ पर चौदह है, दो दो बढ़ रहा है, ठीक है। क्या हो रहा है, यहाँ पे प्लस टेन है, देखो सिक्सटीन था, सिक्सटीन से ट्वेंटी सिक्स इंक्रीजिंग ऑर्डर में है इसलिए प्लस करना है, ठीक है। सिक्सटीन से प्लस हुआ, प्लस टेन हुआ तो ट्वेंटी सिक्स, फिर ट्वेंटी सिक्स से प्लस ट्वेल्व हुआ तो थर्टी एट, और थर्टी एट से प्लस फोर्टीन हुआ तो फिफ्टी टू। तो उसी तरह टेन ट्वेल्व फोर्टीन, तो यहाँ पर जाहिर से बात है यहाँ पर क्या होना चाहिए, सिक्सटीन होना चाहिए। तो यहाँ पर सिक्सटीन होना चाहिए, यानी कि फिफ्टी टू में हमें क्या करना पड़ेगा, फिफ्टी टू में हमें सिक्सटीन को ऐड करना पड़ेगा। तो फिफ्टीन टू में अगर सिक्सटी टू को अगर ऐड करें तो क्या हो जा रहा है, ये आ जा रहा है हमारा सिक्सटी एट। तो ये जो मिसिंग टर्म है यहाँ पर क्या आ रहा होगा, यहाँ पर रहना चाहिए सिक्सटी एट। तो देखो अब सिक्सटी एट है, यहां से क्या, फिर से यहाँ पर क्या प्लस सिक्सटीन के बाद यहाँ प्लस एटीन होना चाहिए, आई मीन प्लस एटीन आना चाहिए। तो सिक्सटी एट और एटी सिक्स का अगर गैप निकाले हम लोग तो क्या हो जाएगा, एटी सिक्स में अगर सिक्सटी एट माइनस कर दिया जाए तो एटीन आ रहा है। तो देखो एटीन आ रहा है यहाँ पे, ये सीक्वेंस से मैच कर रहा है, तो यहाँ से हमारा ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, ठीक है। इस तरह से हम लोग मिसिंग नंबर फाइंड करते हैं, किस पे, सीरीज, नंबर सीरीज पे। अगला सवाल देखते हैं। देखो क्या दिया हुआ यहाँ पर भी है, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ का मिसिंग टर्म हमें पता करना है। तो जो भी दिया हुआ उसे पहले लिख लेते हैं, six eight nine one six seven nine two six seven zero three और क्या है six six two four six five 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 and six four nine six. ठीक है, इसके बाद का हमें क्या करना है, सीरीज निकालना है। ठीक है, तो देखो क्या है, सबसे पहला मैंने क्या कहा कि अगर यहां से कुछ लॉजिक मिल रहा है पर आपको देखने से, तो यहां से तो कुछ लॉजिक खास पता नहीं चल रहा है, तो क्या करेंगे हम लोग, इन दोनों के बीच का गैप पता करेंगे। तो गैप निकालते हैं, दोनों को घटा दो तो क्या आ जाएगा, 99 आ जा रहा है। इन दोनों को इन दोनों के बीच का गैप निकाले तो 89 आ रहा है। इन दोनों के बीच का गैप निकाले तो क्या आ जा रहा है, 79 आ जा रहा है। इन दोनों का गैप निकालो तो इन दोनों का गैप क्या हो जाएगा, 69 हो जाएगा, और इन दोनों का गैप क्या आ जा रहा है, 59 हो जा रहा है। तो जाहिर सी बात है कि इन दोनों का गैप यहाँ पर जो नंबर होगा उससे अगर इसे माइनस किया जाए तो यहाँ पर 49 आना चाहिए। ठीक है, तो देखो क्या है यहाँ पर, ठीक है ये है। तो देखो यहाँ पर क्या है, इससे पहले वाला क्वेश्चन में क्या था, इंक्रीजिंग ऑर्डर में रखा हुआ था, यहाँ पर क्या है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखा गया है। ठीक है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखा गया है, ये क्या है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखा गया है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में क्या था कि इंक्रीजिंग था, 16 से 26, 38 ऐसे करके इंक्रीज हो रहा था, यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है, 68 है, उसके बाद 67, इस तरह से वे घटते जा रहा है। ठीक है, डिक्रीजिंग ऑर्डर। तो डिक्रीजिंग ऑर्डर है तो क्या हो रहा है कि ये 68 ये जो टर्म है इससे माइनस किया गया 99 को, तो ये वाला टर्म आया, और फिर ये वाला टर्म को माइनस किया गया 89 से तो ये टर्म आया, और इसे इससे माइनस किया तो ये आया, मतलब यहाँ पर माइनस हो रहा है। तो इससे अगर हम इसे माइनस करें, यानी कि 6496 से माइनस फोर्टी नाइन कर दिया जाए तो क्या आ जा रहा है, ये आ जा रहा है 7, यहाँ पर 4 4 6 ये आ जा रहा है, मतलब यहाँ पर जो है वो होगा हमारा 6447, ऑप्शन डी जो है यहाँ से बिल्कुल करेक्ट होता है। ठीक है, समझ में आया। अगला सवाल पे चलते हैं। देखो क्या दिया हुआ, फिर फिर से एक है मिसिंग टर्म का ही कॉन्सेप्ट है। क्या दिया हुआ है, four two two one two one three one point five six three, और ये हमें पता करना है। ठीक है, तो देखो इसे देखने से तो कुछ पता नहीं चल रहा खास, क्या करते हैं, चलो गैप निकालते हैं। यहां से इसका गैप निकाले तो क्या हो जाएगा, ये आ गया हमारा 21, इन दोनों का गैप निकालो तो 0, फिर इन दोनों का गैप निकालो तो 10.5। तो देखो क्या ये वाला टर्म को भी देख के, इसका जो हम लोग गैप निकाले ये भी देख के हमें क्या कुछ लॉजिक पता नहीं चल रहा है सीक्वेंस का कि क्या लॉजिक लगाया जा रहा है। तो क्या करेंगे, इसमें गैपिंग वाला रूल नहीं लगाएंगे, इस पे क्या करेंगे हम लोग, कुछ अलग रूल लगा सोचना पड़ेगा हम लोग। तो देखो यहाँ पे हो क्या रहा है कि इस 42 और 21 में अगर हम 0.5 को मल्टीप्लाई करें, 42 से 0.5 को मल्टीप्लाई करें तो क्या हो जाएगा, 42 को 0.5 से मल्टीप्लाई करें तो ये आ जा रहा है हमारा 21 आ जाता है। फिर 21 में अगर हम 1 पॉइंट 21 में अगर हम 1 को मल्टीप्लाई करें, 0.5 plus 0.5 that is equal to 1, तो वन को मल्टीप्लाई करें तो 21 आ जाएगा। अगेन 21 में हम क्या करेंगे, 1.5 को मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ 0.5 था, यहाँ पर ए, एक 0.5 बढ़ा तो 1 हुआ, यहाँ पर 0.5 प्लस 0.5 प्लस 0.5 3 0.5 तो 1.5, तो इन्हें इंटू करेंगे तो आएगा हमारा 31.5। अब 31.5 में अगर हम अब चार बार 0.5 करें तो क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा, तो 2 को मल्टीप्लाई करें तो यहाँ पर क्या आ जाएगा 63। तो ठीक इसी तरह यहाँ पर आ, क्या हो जाएगा, 2.5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें 63 को। तो 2.5 को अगर हम 63 से मल्टीप्लाई करें तो ये आ जाता है 157.5। तो इस तरह का लॉजिक भी आपको क्या सोचना पड़ेगा। ये क्या हो गया, ऑप्शन बी यहां से क्या हो गया, करेक्ट आंसर निकल कर आ गया। अगले सवाल पर आते हैं। यहां पर क्या करना है, देखो 14 है, 44 है, 135 है, 409 है और 1232 है। ठीक है, तो देखो क्या है, जब भी क्वेश्चन में आपको जो है ये ऑर्डर जो है, ये जो ऑर्डर दिया हुआ है वो काफी बड़ा वैल्यू दिखेगा, मतलब एक दूसरे से। जैसे यहाँ पे 14 है, 14 के बाद 44 हो गया, फिर 135, फिर 405, फिर 1000 में पहुंच गया, तो काफी मात्रा में क्या मल्टीप्लाई होके मल्टीपल नंबर दिखा रहा है। तो जब भी इस तरह का सवाल आए ना तो क्या करना, गैप वगैरह में रूल नहीं लगाना है इसमें। तो क्या करेंगे, सबसे पहले वो क्या करो आ, कि ये 14 जो है, 14 का हम लोग कुछ इस तरह से मल्टीपल पता करेंगे जो 44 के बराबर आ जाए या 44 से कम आए या 44 के आसपास आए। तो अगर हम 14 इंटू थ्री कर दे तो क्या हो जाएगा, 14 इंटू थ्री कर दे तो 42 आ गया, इसके आसपास आ गया। 42 में अगर हम 2 ऐड कर दे तो क्या हो जाएगा, 44 आ जाएगा, 44 नंबर आ गया। क्या किए, 3 मल्टीप्लाई किए और 2 प्लस किए। तो उसी तरह आप क्या करेंगे, 44 में 44 में 3 मल्टीप्लाई करके देखते हैं, 44 में 3 मल्टीप्लाई करके देखते हैं तो क्या आ जा रहा है, 132, 132 आ गया। हमें लाना है कितना, 135, तो प्लस 3 कर देते हैं तो आ गया हमारा 135। ठीक है, यहाँ पर ऑर्डर सेम रह रहा है, 3 से मल्टीप्लाई करना है, यहाँ पे बस एक एक इंक्रीज करना है। तो 135 में अब क्या करेंगे, हम 3 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, 135 में अगर 3 का मल्टीप्लाई कर दिए तो 405 और प्लस एक इंक्रीज करके 4 से ऐड कर देंगे तो ये हमारा हो गया 409। अब क्या है, ये हो गया 409, 409 गुने 3, 409 गुने 3 कर दिए तो ये हो जाएगा हमारा 1227 और प्लस 5, ये हो गया हमारा 1232, ये आ गया निकल कर। अब क्या है, आगे देखो, आगे अब क्या करेंगे, अब तो पता चल गया सीक्वेंस यहां तक हो गया। अब आते हैं 1 2 3 2 में हम क्या करेंगे, 3 का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जा रहा है हमारा 3696। इस पे क्या करेंगे, 6 का ऐड कर देंगे, 6 का ऐड कर दिए तो ये हो गया हमारा 3702, यानी कि यहाँ पर जो टर्म आएगा वो आएगा 3702, ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट आंसर निकल कर आ जाता है।
अगले सवाल पर आते हैं। अगला क्या दे, क्या दे रखा हुआ है, 13, 23, 36, 59 और 95। यहाँ पर हमें मिसिंग टर्म पता करना है। ठीक है, ये तो छोटा छोटा संख्या है, तो चलो इसका गैप निकाल लेते हैं। तो गैप निकाले तो यहाँ पर क्या आ गया, 10 आ गया। यहाँ पर गैप निकालो क्या हो जा रहा है, 23। यहाँ पर गैप निकालो यहाँ पर क्या जा रहा है, ओ अच्छा 23, 36, यहाँ पर 13 हो जाएगा, ये आ जाएगा 13 और यहाँ पर ये हो गया 23। यहाँ पर इसका गैप निकालो तो ये हो जा रहा है 36। तो देखो यहाँ पर कुछ लॉजिक पता चल रहा है क्या, यहाँ पर भी कुछ लॉजिक नहीं पता चल रहा है, पर आप देखो अगर कि 13 में ये जो 13 टर्म था, 13 में 10 ऐड किए तो 23 हो गया। अगेन ये 23 को, ये 23 को इस 13 से ऐड किया गया तो 36 आया। अगेन ये 36 को 23 से, ये 23 से ऐड किया गया तो नेक्स्ट नंबर आया 59। अगेन ये 59 को ये 36 से यहाँ पर ऐड किया गया तो आ गया हमारा 95। तो जाहिर से बात है कि यहाँ पर जो गैपिंग आएगा वो क्या आएगा, ये 95 को हमें 59 से ऐड करना पड़ेगा। 59 से क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। तो 95 में 59 को हम ऐड कर देते हैं, तो ऐड करने पर क्या आ जा रहा है, 154। यहाँ पर आएगा हमारा 154, ऑप्शन बी यहाँ से बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अगला सवाल पे चलते हैं। 41, 83, 167, 335, 671 एंड क्वेश्चन मार्क। ठीक है, तो ये है, इस पे क्या करेंगे, देखो फिर से क्या मल्टीपल आपको दिख रहा है, काफी बड़ा बड़ा वैल्यू में है, तो मल्टीपल पता करते हैं। मल्टीपल यानी कि इसके आसपास का, ये 41 से कुछ ऐसा मल्टीप्लाई करना है जो हमें 83 के पास में मिले। तो 41 में अगर हम 2 का मल्टीप्लाई कर दे तो क्या आ जाएगा, 82 आ जाएगा। अब 83 करने के लिए प्लस वन कर दो बस, तो ये आ गया हमारा 83। अब सेम कॉन्सेप्ट हम आगे भी करते हैं, 83 में 2 का मल्टीप्लाई कर दो, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 166 और प्लस 166 एक लाना है तो यहाँ पर एक ही का ऐड होगा तो 167 सेम सेम होगा। ठीक है, 167 में हम 2 का मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो 167 में अगर 2 का मल्टीप्लाई कर दिए ये हो गया हमारा 334 और प्लस अगेन 4 प्लस 1, तो ये हो जाएगा हमारा 335। नेक्स्ट टर्म मिल गया, ये आ गया। अब क्या है, 335 में 335 में हमें 2 का मल्टीप्लाई करें तो ये हो जा रहा है हमारा 670 और प्लस 1 कर देंगे तो ये हो जाएगा 671। पता चल गया सीक्वेंस। तो अब क्या है, 671 में हमें 2 का मल्टीप्लाई करना है, तो 2 का मल्टीप्लाई कर दिया हमने तो आ गया 1342 और इसमें प्लस 1 कर दो तो ये हो जाएगा हमारा 1343। यानी कि ये जो टर्म है मिसिंग टर्म ये है 1343, ऑप्शन बी यहाँ से बिल्कुल सही हो जाता है। अगला सवाल पे चलते हैं।
अब देखो सीरीज या मिसिंग टर्म में बस दो ही तरह के सवाल पूछते हैं, एक तो नंबर से पूछता है और एक पूछ सकता है अल्फाबेट से, ठीक है, अल्फाबेट वगैरह से। तो देखो इसमें क्या है, जब भी ए बी सी डी ये मतलब अल्फाबेट का जो क्वेश्चन आए तो सबसे पहला काम ये करना है कि आपको साइड में ए बी सी डी लिख लेना है, तब आपको बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो एच आई जे यहाँ पर हो गया, के एल एम एन ओ, यहाँ पे P Q R S T U V W X Y और ये हो गया जेड, ठीक है, ये है। अब देखो क्या हो रहा है पता करते हैं, A K M C M O E O Q और क्या है जी क्यू एस, तो हमें इसके बाद का पता करना है। तो देखो ऐसे वाले में हमेशा ये फर्स्ट वाले से इसको कंपेयर किया जाता है, ठीक है। तो ए से सी कैसे हो रहा है, ए से सी कैसे हो रहा है, ए बी सी, ए से सी कैसे हो रहा है, प्लस टू करने पे सी हो रहा है, ए से दो आगे बढ़ो तो सी मिलेगा। तो सी से ई जाने के लिए क्या है, डी के बाद ई, यानी कि यहाँ पे प्लस टू हो रहा है, ई के बाद जी, एफ जी, यहाँ पे प्लस टू हो रहा है, तो जाहिर सी बात है अगला सीक्वेंस भी क्या होगा, प्लस टू होगा, तो यहाँ पर प्लस टू कर दो, तो जी के बाद आगे बढ़े तो हमें क्या मिल रहा है, आई, तो यहाँ पर क्या होगा, आई, ठीक है। अब आई कोई ऑप्शन में है, आई यहाँ पर है, यही हमारा ऑप्शन बी जो है आंसर हो जाएगा। फिर भी अगला देख लेते हैं के और एम का रिलेशन, के और एम में क्या रिलेशन है, के से एम पे चलो तो दो, यहाँ पर भी प्लस टू करना पड़ेगा, एम से ओ पे चलो, एम से ओ पे गए तो यहाँ पर भी प्लस टू हो रहा है, यानी कि यहाँ पर भी क्या प्लस टू ही हो रहा होगा, तो आगे वाला टर्म भी जो है वो प्लस टू होगा। तो क्यू से प्लस टू, क्यू से प्लस टू गए तो देखो एस मिल रहा है, यहाँ पर एस बिल्कुल यही आ रहा है। और एम से ओ पे चले तो यहाँ पर भी देखो प्लस टू हो रहा है, ओ से क्यू ये भी प्लस टू हो रहा है और ये भी प्लस टू हो रहा है, तो ये भी क्या होगा, प्लस टू होगा, यानी कि एस से प्लस टू चले गए तो हमें मिल रहा है यू. आ गया ये ऑप्शन बी, तो ऑप्शन बी यहां से क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला देखो क्या दिया हुआ है, फिर से ये आ गया अल्फाबेट वाला ही है, तो ए बी सी डी आपको अपने साथ में रखना है, ठीक है। तो ये हो गया जेड डब्ल्यू एस, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क। चलो देखते हैं क्या है रिलेशन है। तो आर से एल पे चलो, आर से एल पे चलो, देखो आर से एल कैसे पहुंचना है। आर से एल अगर हम जाए तो पीछे जाना पड़ेगा, पीछे चलते हैं Q P O N M L, यानी कि माइनस सिक्स करना पड़ेगा। तो एल से एफ पे चलते हैं, एल से एफ पे चलो तो क्या हो जाएगा, K J I H G F, यानी कि एच जी एफ, हाँ ठीक है, यहाँ पर भी माइनस सिक्स हो रहा है। और एफ से जेड पे जाना है तो E D A E D C B A Z, यानी कि यहाँ भी माइनस सिक्स, तो माइनस सिक्स कर दो, जेड से माइनस सिक्स कर दो, जेड से माइनस सिक्स कर दिए तो हमारा क्या हो जाएगा, Y X W V U यानी कि यहाँ पर टी आ रहा है, तो ये हो गया टी। उसी तरह ओ, अब देख लो टी कहीं पर है, टी बस एक ही ऑप्शन में दिख रहा है ऑप्शन सी में, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्यू और एम का भी देख लेते हैं, मतलब नेक्स्ट रिलेशन ओ और आई का रिलेशन। ओ और आई में देखो तो ओ से पीछे चलो तो छह पीछे जाना पड़ रहा है माइनस सिक्स, आई से सी में चलो तो यहाँ पर भी छह पीछे जाना पड़ रहा है, यहाँ पर भी छह पीछे जाना पड़ रहा है, तो यहाँ पर भी हमको छह पीछे जाना पड़ेगा, तो हमें क्यू मिल रहा है। उसी तरह इसमें भी देखो माइनस सिक्स हो रहा है, इसमें भी माइनस सिक्स हो रहा है, इसमें भी माइनस सिक्स हो रहा है, तो यहाँ पर भी माइनस सिक्स होगा और माइनस सिक्स होके यहाँ पर एम आ जा रहा है, तो ऑप्शन सी यहाँ से बिल्कुल राइट हो जा रहा है। अगले सवाल पर आते हैं, क्या दे रखा हुआ है, वाई टी पी और के, ठीक है। तो वाई टी, वाई से टी पे पहले चलते हैं, तो वाई से टी अगर हम जाए तो क्या करना पड़ रहा है, पीछे जाना पड़ेगा ना, तो पीछे चलो एक्स डब्ल्यू भी यू टी यानी कि माइनस फाइव, और टी से पी जाना हो तो टी से पी फिर से पीछे चलना है, कितना पीछे चले माइनस फोर कर दो। उसके बाद अब देखो माइनस फाइव हुआ माइनस फोर हुआ तो जाहिर सी बात है यहाँ पर क्या होगा माइनस थ्री होगा, तो पी से माइनस थ्री कर दे हम तो O N M, O N M यहाँ पर एम होना चाहिए, तभी अगर इसमें हम माइनस टू करें, एम से माइनस टू करें तो के आना चाहिए, तो एम से अगर मैं यहाँ बिल्कुल के आ रहा है तो यहाँ पर हमारा क्या होगा एम होगा, ऑप्शन सी यहाँ से बिल्कुल राइट आंसर होता है। अगला सवाल पे चलते हैं। देखो ये हो गया हमारा अल्फाबेट और नंबर मिक्स, इस तरह के भी सवाल पूछे जाते हैं सीरीज में, ठीक है। जितने टाइप के क्वेश्चन बनते हैं सीरीज में वो मैंने सारा कवर किया है इस चैप्टर में, मतलब इस टॉपिक में, इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा, बस इसी कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो देखो ऐप सबसे पहले इस पे क्या करना कि ये अल्फाबेट का सबसे पहले पता कर लो, ये अल्फाबेट कैसे लिखा जा रहा है, ठीक है, ये अल्फाबेट कैसे लिखा जा रहा है। तो एफ से के पहुंचना है हमें, एफ से के पहुंचो तो एफ से के पहुंच रहे हैं जी एच आई जे के यानी प्लस फाइव करके पहुंच रहे हैं। के से पी पहुंचो तो के से पी पहुंचने में भी हमें क्या करना पड़ रहा है, प्लस फाइव ही करना पड़ रहा है। पी से यू करने के लिए भी प्लस फाइव करना पड़ रहा है, तो ठीक इसी तरह यू से भी आगे बढ़ने के लिए हमें प्लस फाइव करना पड़ेगा। तो यू से अगर हम प्लस फाइव करें तो भी डब्ल्यू एक्स वाई और यहाँ पर जेड आएगा, जेड है कहीं पे, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो गया। अब देख लो नंबर भी पता कर लेते हैं, नाइन से सिक्सटीन, नाइन से सिक्सटीन जाने में क्या हो रहा है सेवन, सेवन का गैप आ रहा है, नाइन से सिक्सटीन सेवन का गैप आया, सिक्सटीन से ट्वेंटी फाइव यहाँ पर नाइन का गैप आ रहा है। और ये सीरीज जैसे हमने पहला दूसरा इससे पहले का जो सीरीज नंबर सीरीज वाला जो सॉल्व किया उसी तरह गैप निकालो, दोनों के बीच का गैप, दोनों के बीच का गैप पच्चीस से थर्टी सिक्स इसका गैप निकालो तो क्या हो जा रहा है इलेवन। तो देखो सीक्वेंस मिला सात नौ ग्यारह, सात नौ ग्यारह गैप मिल रहा है सात नौ ग्यारह। इसके बाद ऑड नंबर है, यहाँ पर थर्टीन निकालना पड़ेगा, थर्टीन करना पड़ेगा, यानी कि नौ में सात ऐड हुआ तो सिक्सटीन आया, सिक्सटीन में ट्वेंटी फाइव नाइन ऐड हुआ तो ट्वेंटी फाइव आया, ट्वेंटी फाइव में इलेवन ऐड हुआ तो थर्टी सिक्स आया, तो थर्टी सिक्स में थर्टीन को अगर हम ऐड करें तो थर्टी सिक्स में थर्टीन ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन। तो ऑप्शन बी से मैच किया, ये हमारा करेक्ट आंसर। अगले सवाल पर चलते हैं। क्या दे रखा हुआ है, F E nine G H eleven और एल एन फिफ्टीन और पी क्यू सेवनटीन। चलो ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, अल्फाबेट का, तो एफ से जी पे चलो, एफ से जी पे चलो, क्या करना पड़ रहा है, प्लस वन करना पड़ रहा है। फिर जी से यहाँ, यहाँ तो अभी पता नहीं चलेगा क्या करना है, या इसका बीच का निकाल लेते हैं, ठीक है। एल से पी पे चलते हैं, एल से पी जाना हो तो एल से पी जाने पे हमें क्या करना पड़ेगा, एल से पी पहुंचने के लिए M N O P plus four करना पड़ेगा। तो यहाँ वन है, यहाँ फोर है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे प्लस टू होगा, यहाँ पर प्लस थ्री होगा। तो जी पे प्लस टू कर दो, जी पे प्लस टू कर दिया हमने तो क्या आ जाएगा, जी पे जी की जी पे plus two H I, H I, यहाँ पर आई आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आई आना चाहिए, तभी आई में अगर आप प्लस थ्री करो तो एल आ जा रहा है, ठीक है। अब पता करते हैं नेक्स्ट, यानी कि ई से एच, ई से एच कैसे पहुंचा जा रहा है, ई से एच पहुंचने के लिए हमें क्या प्लस थ्री करना पड़ रहा है। उसी तरह आ, अब इसे भी छोड़ दो, अब यहां से एन से क्यू का सीक्वेंस निकालते हैं। तो यहां पर देखो एन से क्यू प्लस थ्री हो रहा है, तो जाहिर सी बात है ऊपर नेक्स्ट टर्म जो है वो प्लस थ्री करना पड़ेगा, ठीक है, प्लस थ्री प्लस थ्री। तो देखो एच में प्लस थ्री कर दो, एच में प्लस थ्री कर दे रहे तो क्या आ जाएगा, के आ रहा है, यहाँ पर के आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर आई आया, आई के बाद के आ रहा है, एच में प्लस थ्री कर दिया हमने तो क्या आ गया, के आ गया, ठीक है। और यहाँ पर भी प्लस थ्री कर दो, के से प्लस थ्री कर दो तो एन आ रहा है, ठीक है। सीक्वेंस पूरा मैच कर रहा है। चलो अब नंबर की बात करते हैं, नंबर की बात करते हैं तो गैप निकालना पड़ेगा। नौ से ग्यारह का अगर गैप निकालो तो क्या है, नौ से ग्यारह, नौ और ग्यारह के बीच का गैप है दो। अब यहाँ पर भी छोड़ दो, पंद्रह से सत्रह के बीच का गैप निकालो तो यहाँ पर भी क्या दो, तो दो दो का गैप आना चाहिए। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर जो नंबर होगा वो दो का, नौ में से प्लस टू हुआ तो ग्यारह, पंद्रह में से प्लस टू हुआ तो सेवनटीन, तो जाहिर सी बात है ग्यारह में भी हमें प्लस टू करना पड़ेगा तो यहाँ पर थर्टीन होगा, यानी कि यहाँ पर थर्टीन होगा, तभी थर्टीन में प्लस टू हुआ है तो फिफ्टीन हुआ है। तो ये हो गया हमारा आंसर, कौन सा है, ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट आंसर। अगले सवाल पर चलते हैं। देखो यहाँ पर क्या आ गया, हाँ देखो ये फिल इन द ब्लैंक्स कह लो या फिर यहाँ पर क्वेश्चन मार्क रहता है, और क्या है, यही सेम चीज है। Four twelve thirty six one zero eight, same concept लगाना है, कुछ नहीं करना, बीच का गैप निकालो, उससे निकल रहा है तो ठीक, नहीं तो फिर कुछ और लॉजिक लगाते हैं। तो देख लो यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले तो गैप निकालने से तो नहीं होगा क्योंकि मल्टीपल वैल्यू है, मतलब ज्यादा ज्यादा वैल्यू है, तो क्या करेंगे, आ, हमें पता करना पड़ेगा ये मल्टीपल फोर का मल्टीपल बराबर है कि नहीं। फोर इंटू थ्री करे तो ट्वेल्व आ रहा, बराबर आ गया। अब ट्वेल्व इंटू थ्री कर दिया हमने तो क्या आ जाएगा थर्टी सिक्स। चलो ठीक है, इसमें एक ही हो रहा है। थर्टी सिक्स में भी थ्री का मल्टीप्लाई हो रहा है तो यहाँ पर हो जा रहा है वन जीरो एट, थ्री का ही मल्टीपल मल्टीपल है सारा। वन जीरो एट में अगर हम थ्री का मल्टीपल कर दे तो थ्री ट्वेंटी फोर हो जा रहा है। तो उसी तरह थ्री ट्वेंटी फोर में हमें थ्री का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो आ जाएगा नाइन सेवेंटी टू, यही आएगा नाइन सेवेंटी टू। और यहाँ पर अगर देख लो नाइन सेवेंटी टू, नाइन सेवेंटी टू में अगर आप थ्री का मल्टीपल करो तब जाके टू नाइन वन सिक्स आ रहा है। तो नाइन सेवेंटी टू ऑप्शन ए यहाँ से क्या हो जाता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले सवाल पर चलते हैं। अगला क्या दिया हुआ, देखो कभी इस तरह का भी पूछ देता है कि रॉन्ग टर्म हमें पता करना है। ये जो सीक्वेंस दिया हुआ है इस सीक्वेंस में कौन सा सीक्वेंस है जो गलत है, तो गलत है कैसे पता करेंगे, सेम कॉन्सेप्ट लगाना है, कुछ नहीं करना है। Q N R and S ये है, तो यहाँ पर हमें क्या सेम कॉन्सेप्ट लगाना है। पी से यू पहुंचो, पी से यू पहुंचो, कैसे पहुंचेंगे, आ, देखो Q R S T U plus five करना पड़ रहा है। अब क्या यू से क्यू पहुंचो, यू से क्यू पहुंचो, यू से क्यू पहुंचने के लिए क्या है पीछे जाना पड़ेगा, कितना पीछे जाना पड़ रहा है, माइनस फोर पीछे जाना पड़ रहा है। उसी तरह क्यू से एन अगर हम चले, क्यू से एन अगर हम चले तो क्या हो जा रहा है, क्यू से एन अगर चले तो क्यू से एन जाना हमें, पी ओ एन, यानी कि क्या करना पड़ रहा है, पीछे जाना पड़ रहा है ना। हाँ, क्यू से एन अगर जाए तो हाँ पीछे जाना पड़ रहा है, कितना पीछे जाना पड़ रहा है, माइनस थ्री पीछे जाना पड़ रहा है, माइनस थ्री, ठीक है, माइनस थ्री करना पड़ रहा है। अब टी से टी से आर जाना है हमें, टी से आर जाना है, ठीक है, टी से आर जाना है। यहाँ पर यू है, यू से क्यू पे चले गए, अब क्यू से एन पे चले गए, पीछे चले गए, क्यू से एन, हाँ ठीक है। उसके बाद अब एन से हमें आर पर जाना है, एन से आर पर चलते हैं तो एन से आर के लिए हमें आगे बढ़ना है, ओ पी क्यू आर, यहाँ पर O P Q R, O N यहाँ पर है, N O P Q R plus four हो जा रहा है। और एस पे आने के लिए हमें क्या है, एस पर आने के लिए आर से एस यानी कि प्लस वन करना पड़ रहा है। तो गड़बड़ी देखो कहाँ पर है, गड़बड़ी कहाँ पर मिल रहा है, गड़बड़ी हमें मिल रही है कहाँ पर, गड़बड़ी हमें मिल रही है इस पर, क्यू एन जो है यहाँ पर, यहाँ पर ये एन नहीं होना चाहिए था, ये एन के जगह यहाँ पर कुछ और होना चाहिए था। वो क्या होना चाहिए था, यहाँ पर होना चाहिए था, यहाँ माइनस थ्री। देखो कॉन्सेप्ट कैसे चल रहा है, कॉन्सेप्ट यहाँ पर चल रहा है एक बार प्लस माइनस फिर प्लस यहाँ पे प्लस होना चाहिए था, तो ठीक है, तो प्लस थ्री करते हैं। क्यू से अगर हम प्लस थ्री करें, क्यू से प्लस थ्री करें तो क्यू से अगर हम प्लस थ्री करें तो यहाँ पर टी होना चाहिए, टी होना चाहिए, ठीक है। टी होता तभी जाकर यहाँ पर क्या हो जाता, टी होता, यहाँ पर टी होता तो आर पे पहुंचने के लिए हमें क्या करना पड़ता, माइनस टू करना पड़ता। अब देखो आप सीक्वेंस ठीक हो रहा, एन के जगह पे टी रख दो, पी यू क्यू, यहाँ पे एन के जगह पे हमने टी रख दिया, तो देखो पी से यू जाने में हमें प्लस फाइव करना पड़ रहा है, फिर यू से क्यू जाने में हमें माइनस फोर करना पड़ रहा है। अब क्यू से टी पे अगर जाओ तो प्लस थ्री हो रहा है, और टी से आर पे जाओ तो माइनस टू हो रहा है, और यहाँ से प्लस वन हो रहा है। देखो आप सीक्वेंस मैच किया तो गड़बड़ी कहाँ थी, गड़बड़ी यहाँ थी, एन के जगह पे टी, मतलब टी के जगह पे एन डाला हुआ था, तो यहाँ पर क्या है, गड़बड़ी किस पे मिली, एन पर, तो एन पर ऑप्शन डी जो है यहाँ से बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल पर चलते हैं। तो two eighty seven, three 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 six, three eight four और four three four, missing term पता करना है अगेन। तो मिसिंग टर्म चलो क्या करना, कुछ नहीं करना, गैप निकाल देते हैं। गैप क्या हो जाएगा फोर्टी नाइन, यहाँ पर गैप निकाल दो फोर्टी नाइन ही आ रहा है, यहाँ पर भी फोर्टी नाइन सेम सेम है, तो यहाँ पर का भी गैप फोर्टी नाइन होगा। अब प्लस हो रहा माइनस हो रहा, इंक्रीजिंग में है, इसमें इसे ऐड किया तब फोर्टी नाइन हुआ, ऐड हो रहा तब फोर्टी नाइन हो रहा है, तो जाहिर सा बात है फोर थर्टी फोर में हमें क्या करना पड़ेगा, फोर्टी नाइन को ऐड करना पड़ेगा। तो ऐड कर जा रहा है, ये आ जा रहा है, ये आ जाएगा फोर एट्टी थ्री, यानी कि ऑप्शन बी जो है बिल्कुल यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला देखो ये है, ये सवाल को आप सॉल्व करना बहुत ही इजी है, इसको सॉल्व करके नीचे जाकर कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो ये क्या था, हम लोग आज ने पढ़ा मिसिंग टर्म यानी कि सीरीज, ये टॉपिक खत्म हुआ। इसके बाद के चैप्टर, इसके बाद के टॉपिक हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो सेशन को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना भूल गए हो तो वो कर देना, ठीक है।